इन तस्वीरों को देखकर किसी की भी आँखें नम हो जाएंगी जो लोग खाना वरबात करते हैं ये तस्वीरे उनके लिए एक सबब है क्यूंकि इस गाउं के लिए दो वक्त की रोटी के माइने ही कुछ और है ये पूरा गाउं रोटी तो खाता है लेकिन वो आटे से नहीं बलकि मिट्टी से बनी होती है गरीबी और बेवसी का ये मनजर है कैरीबियाई देशों के हैती गाउं का यहां गरीबी का मनजर ये है कि पूरा गाउं मिट्टी पर अपना गुजारा कर रहा है जैसे कि आप वीडियो में देखी सकते हैं कि लोग मिट्टी में नमक और पानी मिलाकर रोटी की लोई त्यार कर रहे हैं जिसके बाद वैस कीचर को धूप में रोटी का अकार देकर सूखने के लिए रख देते हैं जिसके बाद यहां के लोग और बच्चे नमक में मिली रोटी खा रहे हैं वैसे तो इस गाउं की हालत साल 2008 के बाद से आई महंगाई की वज़े से है जब तेल की किमतों में अचानक उच्छाल आया तेल की किमतों के उपर जाने की वज़े से खाने पीने की चीज़े 40% तक महंगी हो गई इसके बाद साल 2010 में आये भुकंप ने यहां की हालत और भी ज़्यादा बिकार दी इस बुकंप में धाई लाग के करीब लोगों की जान चली गई थी वहीं 30 लाग से जादा लोग उस बुकंप से प्रभावित हुए थे हैती अब भी उससे उभरने की कोश्चों में लगा हुआ है वीडियो डेस्क अमार्जाला टीवी नई दिल्ली है अबादा बिकार सैंक hm झाल झाल